Hello friends, this is Ayushi. Compiler design की इस वीडियो सीरीज़ में हम आगे बढ़ते हैं और अपना नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करते हैं, that is bottom up approach. तो हमने देखा कि सिंटैक्स ट्री जनरेट करने की टू अप्रोचेज होती हैं, first is top down and bottom up. तो bottom up approach, top down approach हम अपने लास्ट वीडियोस में देख चुके हैं कि क्या होती है। तो अब हमारे पास आता है BOTTOM UP APPROACH. तो सबसे पहले क्या है, ये एस डी टी है। एस डी टी में क्या होता है, ग्रामर दी हुई है और उसके आ, कुछ सिमेंटिक रूल्स दिए हुए हैं उसके रिस्पेक्टिव। तो ये ग्रामर है, इसके कुछ रूल्स हैं। तो सबसे पहले हमें सिंटैक्स ट्री बनाने के लिए BOTTOM UP APPROACH इवैल्यूएशन के लिए हमें क्या करना पड़ता है, आ, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, पार्स ट्री जनरेट करेंगे। जैसे हमारे पास कोई एक स्ट्रिंग दी है, इसे हमें पास करना है, ठीक है। स्ट्रिंग हमारे क्वेश्चंस में दी होती है। तो अब सबसे पहले हमें पार्स ट्री जनरेट करेंगे। इसका पार्स ट्री कैसे जनरेट करेंगे, सबसे पहले E produce E plus T, ठीक है। अब हमारे प्लस ऑपरेशन परफॉर्म करना है यहाँ पे पहले, तो यहाँ E to T and T to F, F to num. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, T multiplied by F, T to F and F to num, F to num, ठीक है। तो ये num plus num star num, तो ये हमारी और ये स्ट्रिंग यहाँ पे हमें शो हो रही है। अब हम यहाँ पे num की वैल्यू कितनी है, टू, थ्री एंड फोर। अब बेसिकली इसका आंसर कितना आना चाहिए, थ्री ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन। तो हम देख लेते हैं आंसर फोर्टीन आ रहा है क्या। तो BOTTOM UP APPROACH में हम क्या करते हैं, जैसे ही हमें रिडक्शन मिलता है तो हम उसकी वैल्यू पास कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हम चले और ये हमें रिडक्शन मिला, मतलब कि हम इसमें आ, इस f के पास दोबारा नहीं आएंगे। तो हम क्या करते हैं, f कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, f to num, to num मतलब कि f dot value is equals to num dot value. तो इसका मतलब f की value is equals to two हो जाएगी। अगेन ऊपर चलते हैं, t आया, इस t के पास भी हम दोबारा नहीं आएंगे, रिडक्शन हो रहा है, तो कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, T to F, it means T to F, यानी T dot value is equals to F dot value. तो F की वैल्यू टू है, तो यहाँ पे T की वैल्यू भी टू हो गई, ठीक है। अगेन ऊपर गए, E, E इसी इधर भी रिडक्शन हो रहा है, तो E dot T, तो E dot value is equals to T dot value, तो E की value is equals to T की वैल्यू। अब यहाँ से हम फिर नीचे आते हैं, यहाँ पे अगेन ऊपर का आए हम, नम एफ, रिडक्शन हुआ, एफ के पास दोबारा नहीं आएंगे, तो F dot value is equals to three.
अगेन ऊपर गए T के पास, T dot value is equals to F dot value, ठीक है। इस T के पास भी हम दोबारा नहीं आएंगे, तो ये वाला ऑपरेशन परफॉर्म किया, T dot value is equals to F dot value, तो जो F की वैल्यू है वो हमारी T की वैल्यू हो जाएगी, तो that is T की वैल्यू। अब हमारे पास फिर हम यहाँ आए और ऊपर गए, तो यहाँ देखो four num is equals to four है, F to num, F to num हो रहा है, मतलब F dot value is equals to num dot value, तो F की value is equals to four. अब देखो फिर ऊपर गए सेम, अब यहाँ पे रिडक्शन हुआ हमारा, इस T के पास दोबारा नहीं आएंगे हम, तो ये कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, T T multiplied F, ये वाला ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, मतलब T dot value, T dot value is equals to T dot value multiplied F dot value, तो T dot value की वैल्यू क्या है, three multiplied F dot value की क्या है, फोर, that is twelve, तो T dot value क्या हो गई, ट्वेल्व, ये ट्वेल्व हो गई। ऊपर गए E, reduction हुआ, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, E plus T, तो E dot value is equals to E dot value plus T dot value. अब E dot value की वैल्यू क्या है, यहाँ से देखिए हमने E की value two and T dot value की ट्वेल्व, तो the answer is fourteen. तो मतलब BOTTOM UP APPROACH के थ्रू भी हमारा आंसर एज it is आया, जो हमें स्ट्रिंग चाहिए थी वही आंसर हमें आया उसके थ्रू, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हम जो हमारी टॉप डाउन अप्रोच थी उनमें बेसिकली ऑपरेशन को नंबर देते थे और जैसे ही वो नंबर हमारे पास आता था हम वो ऑपरेशन परफॉर्म कराते थे, वो प्रोडक्शन परफॉर्म कराते थे, ठीक है। बट इसमें हम क्या करते हैं, जैसे ही हमें रिडक्शन मिलता है तो हम वैल्यू पास करते जाते हैं, ठीक है, और उसके थ्रू हम अपना आंसर फाइंड आउट करते हैं। तो I hope आपको ये BOTTOM UP APPROACH और टॉप डाउन अप्रोच समझ में आई हो। तो ये हमारा एस डी टी यहाँ पे कंप्लीट होता है कि सिंटैक्स ट्री हम कैसे जनरेट करेंगे, कैसे स्ट्रिंग पास करते हैं। आ, इसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस देखे, top down approach, bottom up approach and deque क्या होता है। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हमने इसमें देखी, पोस्टफिक्स नोटेशंस भी देखा। तो I hope आपको ये एस डी टी के सारे कंसेप्ट्स क्लियर हुए होंगे। अब कल से हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं COMPILER DESIGN की। I hope अभी तक कि आपको सारी वीडियो समझ में आई हो और आपके लिए हेल्पफुल भी हो। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर दें और COMPILER DESIGN के और भी टॉपिक्स देखने के लिए आप मेरी COMPILER DESIGN की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye.